नमस्कार दोस्तों स्वागता आपका हमारा YouTube चेयनल सेवा उनलाइन क्लासेश में दोस्तो आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे इंडियन आर्मी के रिकुल्मेंट के बारे में तो दोस्तो यहां पर आप देख सकते हैं स्क्रीन पर इंडियन आर्मी ने महला और पुरूज दोनों के लिए हैं रिप्रूल्मेंट के लिए नोटिफिकेशन जारे किया है तो दोस्तो इस वीडियो में हम जानेंगे इस वर्ति के बारे में कुछ डेटेल में तो यहांपर में कुछ छोटी-छोटी चीज़ां आपके लिए पहले बता दे रहा हूं यहांपर जो यह भर्ति होने बादी इंडिनारों में यह जैग ब्रांच में होने बादी यह जैग होता है दोस्तो जैज एल्वोकेट जनरल तो यह लोग जो किये हुए हैं दोस्तो जि आप अनमेरिट होना चाहिए हैं आब दन ओनलाइन होंगे दोस्तो और आब दन शुरू हो चुके हैं तो आपके यहांपर योगिता होगी एलेंदी एज लिमिट दोस्तों काफी अच्छी दी हुई है यहांपर एज लिमिट है 21-77 तक तो जान लेते हैं हम इसी वर्ति के ब आपको बता चुका हूं जर्च एड्बूकेट जेनरल तो यह 2020 में जेक ब्रांच के लिए जो है इंडियन आर्मी ने नोटिफिशन जानी कि इसमें मेल और फिमेर दोनों ही अप्लाइब कर सकते हैं यह जो नोटिफिशन है दोस्तों यह 17 जनुबर 2020 के लिए मतलब आज ही अप्लोड की गई है यहां पर इंडियन आर्मी की तरफ से तो इस वर्ति में हम जानेंगे इस वर्तिक बार में डिटेयर में है तो यहां पर आप देख सकते हैं पोस्त नेम है जैज एड़्वोकेट जनरल बैच तो यहां पर जैज एड़्वोकेट जनरल क्या जो है वो पोस्त नेम होगा एप्लाइब मोड दोस्तों आपका ऑनलाइन होगा म मतलब इंडिया के किसी भी राजसे बलाउं करते हैं तो आप इस वर्तिक लिए आपलाइइ कर सकते हैं और आप इस वर्तिक लिए अपलाइग कर सकते हैं यह दोस्तों ओफिसर इंट्री है यहांपर पेस्केल बहुत अच्छ दिया हुगा है 56,100 पर मंद आपकी बेसिक पे होगी उसके बाद में आपकी अधर लांचिस भी होगे अप्लिकेशन फीज दोस्तों फ्री होगी आपको आपधन करने के लिए आपको कोई भी अप्लिकेशन फीज नहीं देनी होगी है दोस्ते यांप बहुत अच्छी है फर मेहल केंडिटेट्स 157 सेंटिमिटर एंड़ फोर फिमेल केंडिटेट्स 152 सेंटिमिटर तो अगर आप मेरा होगे आपके लिए हाइट बहुत अच्छी है आपके 57.5 cm अगर आपके हाइट है तो आप इस वर्तिक लिए अप्लाई कर सकते हैं और आपके हाइट 152 cm है यहांको दोस्तों हाइट कम क्यों ली जा रही है क्योंकि यह अफिसियल जॉब है और यहां पर है यहां पर यहां वी जो किये हुए कंडियर से केबल वही इस वर्तिक में अप्लाई कर सकते हैं रहने होगी आपकी 2.4 km मतलब 24 सब मीटर इन 15 मिन तो रहनें भी जादर नहीं है दोस्तों 2.4 km बने 15 मिट मां आपको कंपलीट करने होगी एज लिमिट की बात करें तो एज लिमिट पर आपकी काफिय अच्छी दी हुई है 21 साल से 27 साल तक आपकी एज लिमिट होगी तो आपकी जो डेटो बढ़त वो 1 जुलाई 1993 से 1 जुलाई 1999 की बीच में होनी चाहिए नेक्स्ट दोस्तों स्लेक्शन प्रोसेस आपका होगा पकी ट की टी मतरब आपका फिजिकल टेस्ट होगा ससे बहरत शरुग तो आपको सबसे पहले फिजीकल टेस्ट होगा फिर आपका इंट्रिव्य होगा जो कि पांच दिन तक चाहता है दोस्तों और उसके बादना आपका मेडिकल लग जाना होगा अगर आप इन तीनों में पास हो जाते हैं तो आप इंटिन आदमी की जैग बेज में जोग पास सक हैं खाउन और यहां पर आप देख सकते हैं आपके लिए लुटयों भंसे माते हैं तो आप इस वर्टेय में कर सकते हैं तो दोस्तों यह से कना नहीं था तो कैसे लगल आपको उसक्त बोटाइए और ऊसजेए लए बजू ant- smiles, तो चलिए दोस्तों कल फिर मिनते हैं एक नई वीडियो साथ में तब तक लिए नमस्कार जैहन जैवारत